गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है दोस्तों आपका आज के The Hindu newspaper की एनालिसिस में। आज है December 31, साल का आखिरी दिन है। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह हम लोग करने वाले हैं आज की एनालिसिस। वैसे आज साल का आखिरी दिन था तो मुझे उम्मीद थी कि आज कुछ special articles the Hindu newspaper में आएंगे, पिछले पूरे साल भर की कुछ बढ़िया बढ़िया न्यूज़ की हम लोगों को समरी वगैरह कुछ देंगे, इत-, इतनी मुझे उम्मीद थी। लेकिन The Hindu मेरी उम्मीदों पे खरा नहीं उतरा और वही घिसे पीटे आर्टिकल इसने लगभग दिए हैं यहाँ पे। तो एक बार देख लेते हैं हम आज कौन-कौन से आर्टिकल्स करने वाले हैं। पहला आर्टिकल रहेगा that would be about the AFSPA. Nagaland में जो इशू था उसके बाद AFSPA दोबारा से काफ़ी न्यूज़ में था। पहले ये रिपीटेड आर्टिकल है, आप लोग इसको भी कर चुके हो, लेकिन इस-, इसमें कुछ नया एंगल हम लोग करने की कोशिश करेंगे। तो फ्रॉम GS Paper 3 का आपका जो इंटरनल सिक्योरिटी वाला पोर्शन होता है वहाँ से हम इसको कर सकते हैं। अगला जो टॉपिक रहने वाला है that is going to be about the wildlife conservation. और यहाँ पे हम लोग किसी एक खास स्पीसीज के बारे में बात करेंगे क्योंकि ओडिशा में एक अच्छी न्यूज़ आई है और जब भी नेचर की कंजर्वेशन के लिए या कोई वाइल्ड लाइफ की प्रोटेक्शन के रिगार्डिंग कोई पॉजिटिव न्यूज़ हमारे सामने आती है तो वो दिल को भी अच्छा लगता है और एग्जाम में जो है एग्जामिनर को भी अच्छा लगता है। तो यहाँ से कुछ ना कुछ पूछा जा सकता है, तो हमारे इकोलॉजी एनवायरनमेंट वाले सेक्शन से हम इसको कवर करेंगे, बायोडाइवर्सिटी वाले पोर्शन से। अगला जो टॉपिक रहने वाला है that is going to be about the PM Modi's visit to the UAE, मतलब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। वहाँ पे उनको विजिट करना था लेकिन उनकी विजिट अनफॉर्चुनेटली पोस्टपोन हो गई है, तो इसके बारे में हम लोग थोड़ा देखेंगे। यूएई के साथ हमारे रिलेशन को थोड़ा सा मैं आपको रिवाइज कराऊंगा, हालांकि ये भी रिपीटेड टॉपिक ही है। आज का जो एडिटोरियल सेक्शन रहेगा that is going to about the NFHS 5, मतलब नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5, जो भी रिसेंटली हुआ था, काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था क्योंकि इसने कुछ पॉजिटिव चीज़ें बताई थी हमारी हेल्थ सेक्टर के बारे में, कुछ नेगेटिव चीज़ें भी बताई थी, तो दोनों को आज हम लोग करने की कोशिश करेंगे। हालांकि ये भी रिपीटेड है, बाकी दूसरे आर्टिकल जो हम एडिटोरियल थे वो पूरे पॉलिटिकल वाले थे तो इसलिए मैंने उनको इंक्लूड किया ही नहीं, तो मैंने सोचा कम से कम इसके बहाने आपकी रिवीजन ही हो जाएगी। और आज का जो लास्ट होने रह-, रहने वाला है that is going to be about the banking sector, तो थोड़ा सा हम लोग बैंकिंग सेक्टर के बारे में बात कर लेंगे, तो और एक आधा जो Additional Topics कुछ यहाँ पे बनता है तो वो भी कर लेंगे। हालांकि आज The Hindu newspaper कोई खास मज़ेदार न्यूज़ नहीं थी, लेकिन जो बच्चे पहली बार इन न्यूज़ को पढ़ रहे हैं तो उनके लिए तो नया है, जो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उनके लिए रिवीजन हो जाएगा, राइट। चलिए, तो खबर कहाँ से शुरू होती थी? खबर होती थी नागालैंड से शुरू होती थी, है ना। नागालैंड, देखिए हमारे यहाँ पे होती हैं सेवन सिस्टर्स। सेवन सिस्टर्स कौन कौन सी सेवन सिस्टर्स है? देखिए एक तरीका आपको बताता हूँ। स्कूल में मेरे टीचर ने मुझे बताया था कि हम लोगों से याद नहीं होते थे ये नाम, तो उन्होंने हमें एक तरीका बताया था इन स्टेट्स को याद करने का, और वो तरीका पता क्या है? वो है ये वाला। अगर आप हिंदी वाले हो तो ये इससे आप कर सकते हो। नाम मित्र, एन ए मतलब नागालैंड, म मतलब मणिपुर, एम ई मतलब मिजोरम और त्र मतलब त्रिपुरा। तो नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा। एक आपकी सिस्टर आ गई यहाँ पे ये वाली मेघालय, शिलोंग प्लेटू, राइट। एक चीज़ आपको मैं बताता चलूँ कि जो शिलोंग प्लेटू होता है ना, ये हिमालय का पार्ट नहीं होता भैया, ये इंडियन पेनिनसुला का पार्ट होता है। अगर नहीं पता होता तो बता देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपकी जो राजमहल हिल्स आती हैं, इसके बीच में जो गैप होता है इसे हम लोग माल्डा गैप बोलते हैं, ज्योग्राफी का टॉपिक है ये। खैर, एक आपका यहाँ पे आ जाता है आसाम, यहाँ पे आपका आ जाता है अरुणाचल प्रदेश, और ये आपका आ जाता है यहाँ पे सिक्किम। तो ये हमारी हो जाती हैं सेवन सिस्टर्स, ठीक है। तो वन कहाँ गई ये, one two three four five six और सेवन प्लस सिक्किम, ठीक है, क्योंकि ये बाद में ऐड हुआ था 1975 में जो है इंडिया का पार्ट बना था। It was a new territory for us. अब you issue कहाँ से है? अब ये जो पूरे का पूरा नॉर्थ ईस्ट इंडिया है, वैसे तो अपना पूरा आप आसाम को यहाँ पे कंसिडर कर सकते हो और ये नागालैंड, त्रिपुरा, अरुणाचल सबको कंसिडर कर सकते हो। ये जो है थोड़ा डिस्टर्ब्ड एरिया है, यहाँ पे आ, कुछ सेसेशनिस्ट एक्टिविटीज़ चलती हैं। तो डिस्टर्ब एरिया को प्रोटेक्ट करने की जिम्मेदारी किसकी है? वो है सरकार की, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट की या फिर हमारी डिफेंस फोर्सेस की, जिसको आप लोग आर्मी कह सकते हो, हमारी आर्म्ड फोर्सेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो आर्म्ड फोर्सेस को कुछ स्पेशल पावर्स दी गई हैं कि यहाँ पे जो टेररिस्ट एक्टिविटी होती हैं, जो वायलेंट एक्टिविटीज़ होती हैं, वो उनको कंट्रोल कर सकें। तो <coughs> सॉरी, तो जो स्पेशल पावर दी गई है ना, वो एक कानून के तहत दी गई हैं, उसी को कहा जाता है AFSPA, ठीक है। इस समय इंडिया में AFSPA कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है, अरुणाचल प्रदेश की कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में है, आसाम में है, मेघालय में है, नागा ना, नागालैंड में है, मणिपुर में है और मिजोरम में है। मानी मणिपुर के कुछ एरियाज़ को यहाँ से हटा दिया गया था क्योंकि वहाँ पे सिचुएशन अभी काफ़ी पीसफुल है। तो ये थोड़ा सा आपके आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। पंजाब में भी पहले लगा हुआ था, पंजाब से बाद में हम लोगों ने हटा दिया था AFSPA। जब पंजाब में टेररिस्ट एक्टिविटी चलती थी, पाकिस्तान के थ्रू स्पॉन्सर होती थी, तब हम लोगों ने बाद में पंजाब से उसको भी हटा दिया था, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें आपको AFSPA के बारे में पता होनी चाहिए। पहले ये रिपीटेड आर्टिकल है इसलिए ज़्यादा यहाँ पे हम मैं जाऊँगा नहीं। तो नागालैंड के अंदर यही हुआ, नागालैंड के अंदर कुछ गलती हो गई आर्म फोर्सेस से, जो हमारी वहाँ पे सिक्योरिटी फोर्सेस थी, गलती से उन्होंने आ, कुछ लोगों को जो वहाँ पे इनोसेंट लोग थे, आम आम आदमी थे, उनको गलती समझ लिया, रात का अंधेरा था भैया, नहीं समझ पाए और उनके ऊपर गोलियां वगैरह चला दी, जिसकी वजह से कुछ लोगों की अनफॉर्चुनेट डेथ भी हो गई। तो बहुत हंगामा हुआ, वायलेंस वगैरह भी हुए और AFSPA को नागालैंड से हटाने की बात चल रही है। लेकिन सरकार ने कहा देखिए भैया, नागालैंड से नहीं हटा सकते हम लोग AFSPA, क्योंकि नागालैंड की सिचुएशन अभी जो है वो पीसफुल <clears throat> नहीं है। तो उसको अभी छः महीने की एक्सटेंशन और दे दी है। तो छः महीने तक अभी नागालैंड में और AFSPA लगेगा, उसके बाद सरकार उसको कंसिडर करेगी। लेकिन हंड्रेड परसेंट सभी को पता है कि वो दोबारा से वहाँ पे इंक्रीज़ होने वाला है, तो ऐसा तो कोई है नहीं कि AFSPA हट जाएगा। और नागालैंड तो सबसे ज़्यादा डिस्टर्ब्ड एरियाज़ में है डेफिनेटली। <clears throat> लेकिन AFSPA की अगर आप बात करें, स्पेशल जो पावर्स दी गई हैं तो ऐसा नहीं है कि पहली बार दी गई हैं, अंग्रेजों के समय से भी इसको दिया जा रहा है। 1942 में जब क्विट इंडिया मूवमेंट जब चल रही थी, जब ब्रिटिशर्स की फोर्सेस के अगेंस्ट में वायलेंट एक्टिविटीज़ यहाँ पे हो रही थी, उनको पकड़ पकड़ के हम लोग जब मार रहे थे, तब उन्होंने स्पेशल पावर्स दी थी उनको हैंडल करने के लिए। मतलब किसी को भी मारिए, किसी को भी अरेस्ट कीजिए, किसी के घर में जाकर तलाशी ले सकते हो, आपसे कोई क्वेश्चन नहीं पूछेगा, इस तरह की कुछ पावर स्पेशल दे दी गई थी। आ, लेकिन नया बाद में आफ्टर इंडिपेंडेंस सरकार ने इसको कंटिन्यू किया। और 1958 में फिर हम लोगों ने ये आर्म्स जो है act, armed special force act AFSPA, इसको 1958 में अमेंड, मतलब इसको हम लोगों ने अपने रूप में, ब्रिटिशर्स ने जितना हार्श लिया था उतना हार्श तो नहीं है, लेकिन फिर भी इसको कंटिन्यू हम लोगों ने किया। अनफॉर्चुनेटली एक डेमोक्रेटिक कंट्री में, फ्रीडम, एक फ्री कंट्री में ऐसा होना तो नहीं चाहिए, लेकिन यू वेरी वेल नो कि हमारा कंट्री कितना डाइवर्स है। आ, ये कोई एक्चुअली हमारा जो कंट्री है ना, वो कोई एक कंट्री है ही नहीं। हमारा कंट्री तो अब आगे अगर आप अंदर जाओगे लैंग्वेज के हिसाब से, रिलीजन, कम्युनिटी, कल्चर ना, दुनिया भर के नेशंस हैं। तो इंडिया को कहा जाता है, इंडिया को कहा जाता है one one country many nations. अगर आपने कभी जो पढ़ा हो इस तरह की चीज़ें, वन कंट्री मैनी नेशंस, ये आप इंडिया की बात कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि एक नेशनल, अभी हम लोग नेशनल नेशनलाइजेशन की तरफ बढ़ रहे हैं, अभी हम लोगों का नेशनलाइजेशन कंप्लीट हुआ नहीं है। जैसे आप जापान का एग्जांपल ले सकते हो, जापान में जो है आप कह सकते हो वन कंट्री वन नेशन, क्योंकि पूरा जापान के अंदर एक ही कल्चर है, एक ही समझ है, एक ही you know nationhood की फीलिंग है। और जैसे आप कोरिया को कह सकते हो, कोरिया को आप कह सकते हो two country one nation, two country one nation. वहाँ पे अगर आप साउथ कोरिया, नॉर्थ कोरिया, वो अपने आप को कोरियन ही बोलते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो दो कंट्री हैं। आप यहाँ पे श्रीलंका का एग्जांपल ले सकते हो, वन कंट्री टू नेशंस, मतलब एक वहाँ पे सिंहलीज पॉपुलेशन है और एक वहाँ पे तमिल पॉपुलेशन है, तो वो दो अलग अलग नेशंस हैं। नेशन दोस्तों एक इमोशनल कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। अगर आपने पॉलिटी पढ़ी हो अच्छी खासी तरीके से, तो कंट्री में और उसमें यही फ़र्क होता है नेशन में, कि नेशन जो है वो एक एक इमोशनल कॉन्सेप्ट है और कंट्री एक जो है वो पॉलिटिकल और ज्योग्राफिकल कॉन्सेप्ट है, जिसके प्रॉपर बाउंड्री होती है, वहाँ पे कुछ लोग रहते हैं, गवर्नमेंट होती है जिनको कंट्रोल करती है, वो होती है कंट्री। और नेशन तो कुछ भी हो सकता है, जहाँ पे वननेस की फीलिंग आती है, वहाँ के जो रहने वाले लोग हैं वो अपने आप को जुड़ाव महसूस करते हैं, वो एक नेशन होता है। जैसे जर्मनी के यूनिफिकेशन से पहले पूरे यूरोप में जो है वो जर्मनी पॉपुलेशन रहती थी, लेकिन वो अब एक वो जर्मन लैंड के लिए वो करते थे, तो that was a nation. Israel की जैसे आप बात कर सकते हो, तो एक अलग कॉन्सेप्ट है, कभी इस इस बारे में चर्चा करेंगे डेफिनेटली कभी बहुत डिटेल में। तो हम लोग AFSPA या दोबारा से आते हैं, तो AFSPA के अंदर कोई कई सारे प्रोविजंस हैं, जैसे जब सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर स्टेट गवर्नमेंट जब किसी एरिया को डिस्टर्ब एरिया डिक्लेयर कर देती है तो वहाँ पे ये कानून लागू हो जाता है। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ देखनी पड़ेगी कि ये जो डिस्टर्ब एरिया को डिक्लेयर करने की पावर किसके पास है, ये सेंटर के पास भी होती है और ये स्टेट के पास भी होती है। इस तरह के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, ठीक है, आप लोगों ने इसको याद रख लेना है। AFSPA के अंदर जो आर्म्ड फोर्सेज है उनको कुछ स्पेशल पावर दी गई है कि जैसे भैया वो किसी को शूट कर सकते हैं, गोली चला सकते हैं और वो मर, वो आदमी मर भी सकता है। उसके अलावा अगर उनको लगता है कि यहाँ पे दो चार लोग इकट्ठे होके अगर वो, अ, उनके पास वेपन्स वगैरह हैं कैरी करते हैं तो भैया उनको पकड़ा जा सकता है, ठीक है। और सिर्फ एक बार आपको वार्निंग देनी पड़ती है, वार्निंग दे के आप सीधा गोली चला सकते हो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। उसके अलावा उनके ऊपर कार्रवाई भी, वहाँ की जो स्टेट पुलिस है वो कार्रवाई भी नहीं कर सकती, सेंटर कार्रवाई कर सकता है लेकिन यूजुअली वो कार्रवाई वैसे ऐसा होती नहीं है। आप जो है किसी भी पर्सन को, आ, उसे घर में जा सकते हो, सर्च कर सकते हो, मटेरियल को सीज कर सकते हो विदाउट एनी वारंट, है ना। तो थोड़ी सी आ, इसे ब्लैक एक्ट भी कहा जाता है, जो आपका रोलेट एक्ट था ना, कुछ कुछ उसी तरह का है ये। Once a person is taken into custody, अगर एक बार किसी पर्सन को कस्टडी में ले लिया जाता है, पकड़ दिया जाता है, तो उसको कहाँ पे नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में उसको you know hand over करना पड़ता है एज सून एज पॉसिबल। अभी एज सून एज पॉसिबल काफ़ी सब्जेक्टिव है, ये एक दिन भी हो सकता है, दो दिन भी हो सकता है, हफ्ता भी हो सकता है, पंद्रह दिन भी हो सकते हैं। ऐसा कोई मतलब ट्वेंटी फोर आवर्स तो नहीं दिया गया है ना, जैसे हमारा हब हर्बियस कॉर्पस के अंदर दिया गया है ट्वेंटी फोर आवर्स के सामने मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है, तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। तो ये कुछ इसीलिए इनको कंट्रोल जो है काफ़ी मिसयूज़ भी होता है। बहुत सारी रिपोर्ट्स आती हैं जम्मू कश्मीर में, साउथ नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, लेकिन सरकार का कहना है कि भैया ये नेसेसरी एविल है, हमें पता है कि ये अच्छा नहीं है, डेमोक्रेटिक कंट्री में होना नहीं चाहिए अपने लोगों के अगेंस्ट में इस तरह की चीज़ें, लेकिन ये नेसेसरी एविल है, मतलब हम लोग कुछ नहीं कर सकते, हमारी भी मजबूरी है, देश की सोवरेनिटी के लिए, नेशनल सिक्योरिटी के लिए इस तरह की चीज़ें करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन जैसे ही वहाँ पे शांति कायम होगी, जैसे पाकिस्तान, जैसे पंजाब में हुई थी, तो इसको हटाया जा सकता है ना, ऐसी बात नहीं है। मणिपुर में भी कई सारी डिस्ट्रिक्ट से इसको हटा दिया गया है, अरुणाचल प्रदेश में भी कुछ जगह से बीच बीच में इसको हटा दिया जाता है। तो ऐसा नहीं है कि सरकार इसको लगा के रखना चाहती है, उनको लगता है कि डिस्टर्बेंस होगी तो इसीलिए लगाते हैं। तो सरकार का अपना आर्गूमेंट है, लोगों का अपना आर्गूमेंट है, ठीक है। तो वो थोड़ा सा आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा। खैर आगे बढ़ते हैं, अगली जो न्यूज़ आती है वो आती है उड़ीसा से। उड़ीसा से ये देखिए, ये पेंगोलिन है, ठीक है, जिसे जो है एक मॉडर्न डायनासोर भी कहते हैं। और पेंगोलिन एक एंडेंजर्ड स्पीसीज तो खैर है ही, और ये दुनिया में सबसे ज़्यादा इलीगली मारे जाने वाला एक एनिमल भी है। इसकी सबसे ज़्यादा स्मगलिंग और ट्रैफिकिंग होती है पेंगोलिन की। चाइना में पेंगोलिन की बहुत डिमांड होती है। जैसे इंडिया में आयुर्वेद है ना, तो हमारा आयुर्वेद जो है प्लांट बेस्ड है, राइट। लेकिन जो चाइना की जो ट्रेडिशनल जो मेडिसिन है वो बेसिकली एनिमल बेस्ड है। तो उसमें एनिमल्स के प्रोडक्ट्स यूज़ किए जाते हैं, जैसे उनकी हड्डियाँ हो गई, नाखून हो गए, स्किन हो गए, उनके बाल हो गए, वहाँ पे उसको ट्रेडिशनली यूज़ किया जाता है। जैसे इंडिया में आयुर्वेद को लोग बहुत ज़्यादा मानते हैं, घरेलू नुस्खे होते हैं, उसी तरह चाइना के ट्रेडिशनल जो मेडिसिन है वो भी चाइना के अंदर बहुत पॉपुलर है। इवन आयुर्वेदा जितना यहाँ पे पॉपुलर है उससे ज़्यादा चाइना में वो पॉपुलर है। तो उसके लिए जो एनिमल्स है ना, खासकर पेंगोलिन हो गया और टाइगर्स हो गए और बहुत सारे एनिमल्स, उनकी तस्करी की जाती है। एक्चुअली पूरे साउथ ईस्ट एशिया में ही की जाती है, लेकिन चाइना तो यू नो एपिक सेंटर है। तो ये पेंगोलिन को लेके एक अच्छी न्यूज़ है। उड़ीसा में पेंगोलिन, एक पेंगोलिन था भाई, उसको कुछ बीमार होगा या कुछ हुआ होगा, उसको रेस्क्यू किया गया था बेसिकली। तो उसको रेस्क्यू करने के बाद उसको बाद में जंगल में छोड़ दिया गया। और कौन से जंगल में छोड़ा गया ये आप याद रख लेना है आपने, नंदनकानन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ठीक है। कहाँ पे है? उड़ीसा में है। इसका नाम आपने याद रख लेना क्योंकि ये न्यूज़ में है, पूछ सकता आपसे। और ये जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, एक्चुअली ये इंडियन पेंगोलिन्स एकमात्र ऐसा कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर है उड़ीसा के अंदर जहाँ पे इंडियन पेंगोलिन्स को कंजर्व किया जाता है, उनको उनकी ब्रीडिंग करवाई जाती है। ब्रीडिंग वगैरह करवाने के बाद उनको आप जंगल में छोड़ देते हो। ये दुनिया का सबसे लार्जेस्ट है। ये इसकी जो एस्टेब्लिशमेंट है वो 2009 में हुई थी। मध्य प्रदेश के बाद उड़ीसा दुनिया का, इंडिया का सेकंड ऐसा स्टेट है जहाँ पे हम लोग पेंगोलिन को रेडियो टैगिंग करते हैं। रेडियो टैगिंग का मतलब यह है कि हम इनको ट्रैक कर सकते हैं, वो कहाँ पे जा रहे हैं कहाँ पे नहीं जा रहे हैं, वो सारी चीज़ें हैं। Pangolin are the most illegally traded mammal in the world, ठीक है। ये मैमल है, याद रख लेना है, ठीक है। ये अंडे वंडे नहीं देता, सीधा बच्चे देता है, तो ये होता है मैमल का मतलब। और ये थोड़ी चीज़ें होगी। और इंडिया का जो इंडियन पेंगोलिन होता है वो दुनिया में सबसे लार्जेस्ट पेंगोलिन होता है। पेंगोलिन की दुनिया भर में आठ स्पीसीज पाई जाती हैं और Indian pangolin is the largest one, ठीक है। नोक्टर्नल एनिमल होता है। नोक्टर्नल का मतलब ये रात को चलता है, दिन में आराम से सोता है, रात को ही खाना खाता है, रात को ही मूवमेंट करता है। और ये क्या खाता है? ये बेसिकली चींटियाँ खाता है और टर्माइट्स, कीड़े मकोड़े खाता है, वो तो उसके लिए जाना जाता है। थोड़ा यूनिक सा इसका एक लाइफस्टाइल है, वो थोड़ा आप देख लीजिएगा। तो जब इंडिया में हम लोग वाइल्ड लाइफ की कंजर्वेशन की बात करते हैं तो इंडिया में एक एक्ट है, ठीक है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, जिसके तहत हम लोगों ने बहुत सारे स्पीसीज़ को हम लोग यहाँ पे प्रोटेक्ट करते हैं। और कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी एक्चुअली वाइल्ड लाइफ को प्रोटेक्ट करने के लिए कई प्रोविजंस हैं, जैसे आपका आर्टिकल 41 ए और आर्टिकल 51 ए। तो ये तो होगी हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़, राइट। ये तो ये फंडामेंटल ड्यूटी है अगर आपने लक्ष्मीकांत पढ़ा है तो। और ये जो ऊपर आप, आपका आ जाता है, ये आपका आ जाता है डी पी एस पी, है ना, directive principle of the state policy. ये पहले नहीं था। क्या कहता है ये आर्टिकल 41 48 वो ये कहता है constitution of India directs the state to protect and improve the environment and safeguard wildlife and the forest. The article was added in the constitution by the 42nd Amendment Act 1976। इसका मतलब ये है कि ये हमारे ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं था, बाद में 1976 में इमरजेंसी के दौरान जब इंदिरा गांधी थी उस समय इसको ऐड किया गया था। और ये होती है हमारी fundamental duties. Actually fundamental duties को भी उसी समय में किया गया था। कितनी हमारे पास फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं आप मुझे बताइए, खैर वो तो आपको पता ही होगा, लेकिन आपको हर फंडामेंटल ड्यूटीज़ आपके टिप्स पे होनी चाहिए बाई हार्ट, हर वर्ड हर सेंटेंस याद होना चाहिए। एग्जाम में आपसे एज इट इज़ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपका जो डीपीएसपी है, हर डीपीएसपी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए और फंडामेंटल राइट्स, ठीक है।
रटे होने चाहिए फिंगर टिप्स पे, कुछ भी पूछ सकता है भाई आपसे वो। तो ये जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है, एक्चुअली इसके अंदर छः शेड्यूल होते हैं। जैसे हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर शेड्यूल्स है ना, अच्छा चलो बात चली गई है, तो ये बताओ कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कितने शेड्यूल्स हैं टोटल, और आप ये भी बताइए कि हमारी जो लैंग्वेज है वो कौन से शेड्यूल्स के अंदर की जाती हैं, ठीक है, कौन से शेड्यूल के अंदर उसको इंक्लूड किया गया है लैंग्वेजेस को, क्योंकि ये क्वेश्चन ऑलरेडी यूपीएससी में पूछा जा चुका है 2014 में भी और 2015 में भी, दो साल लगातार क्वेश्चन रिपीट हुआ था। यूपीएससी वैसे ऐसा करता नहीं है, लेकिन कभी-कभी हो जाता है चीज़ें। खैर, तो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के अंदर हमारे छः शेड्यूल हैं। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट को आप लोग पढ़ लीजिएगा अच्छे खासे, अच्छे तरीके से। अब छः शेड्यूल के अंदर क्या है, पहले शेड्यूल के अंदर और दूसरे शेड्यूल के अंदर जिन स्पीसीज़ को ऐड किया गया है वो वो एंडेंजर्ड स्पीसीज़ होते हैं। और भैया अगर आप इनको मारोगे तो आप समझ लीजिए कि आप जो है जेल में जाओगे, आपको बेल भी नहीं होगा, क्योंकि हाईली प्रोटेक्टेड होते हैं। शेड्यूल वन वाले तो बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टेड होते हैं, शेड्यूल टू के अंदर भी, भी प्रोटेक्टेड होते हैं, लेकिन वो एंडेंजर्ड नहीं होते हैं। शेड्यूल थ्री और शेड्यूल फोर के अंदर जो स्पीसीज होते हैं वो तो बिल्कुल भी एंडेंजर्ड नहीं होते हैं। शेड्यूल टू वाले भी एंडेंजर्ड, मतलब एक तरह से एंडेंजर्ड होते हैं, लेकिन उनको इतनी ज़्यादा प्रोटेक्शन नहीं होती जितनी शेड्यूल वन वालों को होती है। शेड्यूल वन में तो जैसे आपका टाइगर आ गया है ना, आपका ब्लैक बक आ गया, वो सारी चीज़ शेड्यूल वन के अंदर आ जाती हैं जो हाईली हाईली प्रोटेक्टेड होते हैं। शेड्यूल फाइव के अंदर तो नॉर्मल वाले आते हैं एनिमल्स, कोई ज़्यादा इनको प्रोटेक्शन वगैरह नहीं होती है। शेड्यूल सिक्स के अंदर क्या आते हैं, प्लांट्स आते हैं, ठीक है, ये आपने याद रखना है खास। अभी तक यहाँ से क्वेश्चन पूछा नहीं है यूपीएससी ने, मे बी फ्यूचर में पूछ ले, क्योंकि ऊपर वाले जो एक से लेके पांच शेड्यूल हैं ये एनिमल स्पीसीज की बात करते हैं। शेड्यूल सिक्स जो है वो मेडिसिनल प्लांट्स और एग्रीकल्चर स्पीसीज प्लांट्स की बात करता है। तो मुझे लगता है कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अगर मैं एग्जामिनर होता, पेपर सेटर होता, तो मैं डेफिनेटली यहाँ से क्वेश्चन सेट करता। तो हो सकता है मेरे जैसा कोई और भी सोचता हो, वो भी यहाँ से क्वेश्चन बनाए, राइट। तो शेड्यूल वन के अंदर आप देख सकते हो कौन कौन से एनिमल हैं। टाइगर है, ब्लैक बक है। देखो ये ब्लैक बक तो काफ़ी न्यूज़ में रहता है, क्योंकि जो हमारे सलमान भाई हैं ना, तो ये उन्होंने ब्लैक बक को ही मारा था बेसिकली। तो ब्लैक बक को मारने के बाद जो है पाँच साल की जेल भी हुई है ना, वो आप सबको पता है, क्योंकि ये, ये भैया हाईली प्रोटेक्टेड स्पीसीज़ है और राजस्थान में ब्लैक बक पाया जाता है, ठीक है, और इसलिए जेल में गए। उसके बाद चीता हो गया, क्लाउडेड लेपर्ड, हॉर्नबिल। हॉर्नबिल को लेकर यूपीएससी में ऑलरेडी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। तो आपने क्या करना रहता है अपने एग्जाम के पर्सपेक्टिव से, एक तो आपको वो पता है कि जो एंडेंजर्ड स्पीसीज़ हैं आपको पता होने चाहिए, ठीक है। क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीसीज तो आपको पता होने ही चाहिए। उसके अलावा जो साइट्स, ठीक है, उसके अंदर जो एनिमल्स आते हैं वो आपको पता होने चाहिए। और इंडिया में कुछ खास खास जो प्रोग्राम हम लोग लेते हैं, जैसे प्रोजेक्ट टाइगर हो गया, प्रोजेक्ट एलिफेंट हो गया, है ना, प्रोजेक्ट हंगुल हो गया, आ, इनको भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। जो स्टेट बर्ड्स वगैरह हैं, स्टेट एनिमल्स हैं, ये अगर आप देख लोगे तो आपके एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। शेड्यूल टू के अंदर देख सकते हो आप यहाँ पे कोहिनूर, एसएमईज मकाक, बंगाल हनुमान लंगूर, लार्ज इंडियन सीवेट, ठीक है, Kashmiri fox and all that. Flying squirrel के बारे में ऑलरेडी यूपीएससी में क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
Schedule 3 and schedule 4 list species that are not endangered, कौन कौन से हाइनाज, हिमालयन रैट है ना, परक्यूपाइन, फ्लाइंग फॉक्स को लेके भी UPSC में क्वेश्चन पूछा जा चुका है, Malabar tree toad and all that. Schedule 6 वाले की याद करने की जरूरत नहीं है, उसके अंदर बहुत सारे स्पीसी इंक्लूड होते हैं, ठीक है, क्योंकि प्लांट स्पीसीज हैं। तो ये थोड़ा सा अगर आप याद कर लोगे तो आपके लिए ठीक रहेगा। साइट्स क्या होता है, है ना, IUCN की लिस्ट क्या होती है, IUCN के बारे में थोड़ा पढ़ लीजिए, बर्ड इंटरनेशनल क्या होता है। तो ये कुछ ऑर्गेनाइजेशंस हैं, इंटरनेशनली इंस्टीट्यूशंस हैं जो आपको डेफिनेटली अपने एग्जाम के हिसाब से याद करने पड़ेंगे, ठीक है। थोड़ा टफ होता है, थोड़ा सा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन होती है, लेकिन करना तो पड़ेगा ही। खैर, आज के editorial सेक्शन में आते हैं। आज का editorial section talks about the national family health survey 5 जो अभी अभी कंडक्ट हुआ था थोड़े समय पहले। ज़्यादातर तो इसके अंदर कुछ अच्छी न्यूज़ बताई गई हैं, एक दो न्यूज़ थोड़ी ख़राब न्यूज़ हैं जो कि जहाँ पे हम लोगों को इंप्रूवमेंट करने की ज़रूरत है, लेकिन ओवरऑल ठीक ठाक ही यहाँ पे बताया गया है। सबसे पहली जो न्यूज़ बताई गई थी वो बताई थी उन्होंने फर्टिलिटी रेट के बारे में। दोस्तों फर्टिलिटी रेट क्या होता है? जब एक वीमेन अपने प्रोडक्टिव एज में होती है, रिप्रोडक्शन प्रोडक्टिव एज में होती है, तो कितने बच्चे पैदा करती है, उसे कहा जाता है फर्टिलिटी रेट। किसी भी पॉपुलेशन को एज it is replace करने के लिए फर्टिलिटी रेट कितनी होनी चाहिए? वो 2.1 होनी चाहिए, है ना, 2.1। अगर एक वीमेन अगर वो 2.1 बच्चे पैदा करती है तो इसका मतलब पॉपुलेशन बढ़ नहीं रही है, वो एग्जैक्टली रिप्लेस हो रही है। हज़ार लोग जो हैं हज़ार लोग से रिप्लेस हो जाते हैं, जो कि एक स्टेबिलिटी के लिए बहुत ज़रूरी होती है 2.1। अब बोलोगे सर बच्चे एक औरत जो है 2.1 बच्चे कैसे पैदा करेगी, या तो वो 2 करेगी या वो 3 करेगी। नहीं नहीं, देखिए क्या होता है, इसमें हम लोग कुछ उनको भी कंसिडर कर लेते हैं जो कि डिलीवरी के दौरान जिनकी डेथ हो जाती है, इसलिए हम लोग 2.1 मान लेते हैं, क्योंकि 0.1 बच्चों की हो सकता है डेथ भी हो जाए, है ना, डिलीवरी के दौरान। अब 100% तो कहीं पे भी नहीं होता, तो मैटरनल मोर्टेलिटी रेट और चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट तो भैया रियलिटी है समाज की, और इंडिया में तो कुछ ज़्यादा ही होता है, तो उस हिसाब से 2.1 यहाँ पे कंसिडर किया जाता है। और अगर 2.1 से कम होती है पॉपुलेशन तो इसका मतलब पॉपुलेशन मतलब फर्टिलिटी रेट अगर 2.1 से कम होती है तो इसका मतलब population long period of time में डिक्रीज होने लगती है। जैसे ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ की है, जैसे जापान की समझ लीजिए, जर्मनी की समझ लीजिए, है ना, वहाँ पे जो फर्टिलिटी रेट है वो वो 1% के लगभग है। तो डेफिनेटली इसलिए उनकी पॉपुलेशन जो है डिक्लाइन हो रही है, जो पुराने लोग थे वो बूढ़े हो रहे हैं। चाइना का भी यही हाल है। तो इंडिया की जो फर्टिलिटी रेट है वो कितनी है? 2.0। इसका मतलब इंडिया की जो पॉपुलेशन है उसका एक्सप्लोजन का कोई खतरा नहीं है। लॉन्ग टर्म में इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो स्टेबल हो जाएगी और फिर डिक्रीज भी हो जाएगी। मेरे ख्याल से 2070 के बाद तो डिक्रीज होनी शुरू हो ही जाएगी हमारी पॉपुलेशन, 2045 तक स्टेबल हो जाएगी, ठीक है। अभी मतलब 20-25 साल हैं हमारे पास, एक विंडो है यंग पॉपुलेशन वाला। तो वो एक इसके अंदर बड़ी अच्छी खबर बताई थी नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के अंदर। उसके अलावा और भी इन्होंने कई चीज़ें बताई कि हमारा हेल्थ सिस्टम जो है वो धीरे धीरे इंप्रूव हुआ है। एक्चुअली ये जो फर्टिलिटी रेट कम हुई है वो हेल्थ सिस्टम के इंप्रूव होने से ही होती है।
देखिए पुराने बूढ़े जब हमारे बुजुर्ग हुआ करते थे वो पाँच पाँच छः छः सात सात बच्चे पैदा करते थे, है ना। आपके दादाजी, उनके पिताजी, उनको देख लीजिए आप कितने बच्चे पैदा होते थे। क्यों होते थे? क्योंकि उस समय में हेल्थ सिस्टम अच्छा था नहीं और जो सुविधाएँ होती हैं वो सुविधाएँ उनकी थी नहीं। डेथ रेट बहुत ज़्यादा थी, इसलिए ज़्यादा बच्चे पैदा कर दिए जाते थे ताकि कुछ लोग सर्वाइव कर सकें। तो बहुत सारे रीजंस हुआ करते थे। और धीरे धीरे जैसे एकदम से हेल्थ सिस्टम इम्प्रूव हुआ तो बच्चे कम डेथ होने लगी, लोग अवेयर होने लगे, एजुकेशन बढ़ने लगी, गांव-गांव तक जो हेल्थ की सुविधाएं पहुंचने लगी, है ना। तो फिर वो एजुकेशन और एम्प्लॉयमेंट, इकोनॉमिक सिस्टम थोड़ा ठीक इंप्रूव हुआ, तो एज वो पॉपुलेशन की जो फर्टिलिटी रेट है वो धीरे धीरे कम होने लगती है। तो जैसा कि इंडिया में देखा भी जा सकता है। उसके अलावा इलेवन फोर्टी वन परसेंट जो वीमेन है इंडिया में वो कम से कम उनको दस साल की स्कूल एजुकेशन मिली है, जो कि काफ़ी अच्छा इंडिकेटिव है। और जितने भी यहाँ पे फैक्टर जो कंपेयर किए गए हैं वो 2015 से 2019 के बीच में किए गए हैं, ठीक है। और स्कूल्स हु गर्ल्स जो who study longer have the fewer children, definitely जो गर्ल्स हैं जितनी ज़्यादा स्कूल में पढ़ेंगी या एजुकेशन लेंगी तो उतने ही उनके कम बच्चे होंगे, क्योंकि वो लेट शादियां करेंगी। अगर वो कोई बच्ची स्कूल में नहीं जा रही होगी तो घर वाले उसकी सत्रह अठारह साल में शादी कर देते हैं, लेकिन अगर वो स्कूल में जा रही है, कॉलेज में जा रही है, जॉब कर रही है, तो डेफिनेटली तेईस चौबीस पच्चीस साल की उम्र में उसकी शादी होती है। तो डेफिनेटली बच्चे भी कम पैदा होंगे। और जब वीमेन काम करती हैं तो और एम्प्लॉयमेंट सेक्टर में के अंदर पार्टिसिपेट करती हैं तो डेफिनेटली वहाँ पे भी you know India के ओवरऑल जीडीपी तो इम्प्रूव होती ही है और वीमेन एम्पावरमेंट भी होता है, जो कि बहुत बढ़िया चीज़ है। रिकमेंडेड फॉर अटेंड, उसके अलावा जो जो एंटीनेटल जो केयर होती है, मतलब जब बच्चा पेट में होता है ना माँ के, तो बहुत सारे चेकअप्स करवाए जाते हैं, माँ के भी चेकअप होते हैं, बच्चे के भी चेकअप होते हैं, उसकी डाइट का ध्यान रखना, इंजेक्शन वगैरह लगवाना, दवाइयाँ वगैरह, ठीक है, वो उसको हम जो है नेटल केयर बोलते हैं। तो वो भी इंप्रूव हुआ इंडिया में, सेवन परसेंट इंप्रूव हुआ पहले के कंपैरिजन में। उसके अलावा जो इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज हैं इसको लेकर तो ऑलरेडी हम लोग एडिटोरियल कर चुके हैं। इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी का मतलब जो जब वीमेन की जो डिलीवरी होती है वो हॉस्पिटल में होती है, नर्सिंग होम में होती है, रादर देन जैसा पहले गाँव में होता था कि वो दाई को बुला के लेके आते थे, घर में ही डिलीवरी होती थी, जो कि काफ़ी अनसेफ होता है, बहुत वीमेन की डेथ हो जाती थी उस केस में। तो इंस्टीट्यूशन डिलीवरी इंडिया में बढ़ी है, पहले तो साल दो हज़ार पंद्रह में वो बावन परसेंट के लगभग थी, अभी वो sixty one point nine percent है। देखिए कितना ज़्यादा कम है। डेवलप्ड कंट्री में जो है ये नाइन्टी नाइन परसेंट तक होता है, नाइन्टी नाइन परसेंट तो कुछ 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 कंट्री में तो हंड्रेड परसेंट भी होता है। और इंडिया में देखिए अभी बहुत सारा भैया रास्ता हमें लंबा रास्ता है, नापना है उसको, तो बहुत पीछे हैं खैर उस मामले में अभी भी हम लोग। इलेवन परसेंट ऑफ प्रेग्नेंट वीमेन जो हैं who are still either unreachable और the by a skilled birth attendant और द नोट, मतलब इंस्टीट्यूशन डिलीवरी की बात वो कर रहा है कि अभी भी ग्यारह परसेंट वीमेन ऐसी हैं जहाँ पे हेल्थ सुविधाएं बिल्कुल भी नहीं पहुँच पाई हैं। उसके अलावा जो सेवन पॉइंट नाइन परसेंट जो वीमेन है वो एज ग्रुप पंद्रह से उन्नीस साल की, तो वो प्रेग्नेंट है भैया। तो इंडिया में अभी जो टीनेज प्रेगनेंसी है, खासकर नॉर्थ ईस्ट स्टेट्स में और ट्राइबल कम्युनिटीज़ में, अभी भी वो थोड़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो एक बार इसको भी टैकल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये जो टीनेज यू नो डिली प्रेगनेंसी होती है। डिस्क्रिमिनेटरी सोशल नॉर्म्स भी, तो वो तो डेफिनेटली हमारे यहाँ पे हैं ही। Proportion of the women who have their own bank account is only 76%। हालांकि पहले से इंप्रूव हुआ है, लेकिन अभी भी सिर्फ 76% औरतों के पास ही अपने बैंक अकाउंट है, इसको भी इंप्रूव करना यहाँ पे ज़रूरी है। अराउंड 54% वीमेन के पास अपना जो है मोबाइल फ़ोन है, स्पेशली अर्बन एरियाज़ में। उनमें से जो है 1/3 के पास जो मोबाइल फ़ोन है उसके अंदर इंटरनेट की सुविधाएं भी हैं। तो खैर अभी तो बहुत आगे जाना है इस मामले में भी। तो जितना ज़्यादा वीमेन के पास मोबाइल फ़ोन होगा, इंटरनेट होगा, तो अवेयरनेस बढ़ती है। वो एक वीमेन एम्पावरमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है इन्फॉर्मेशन के एक्सेस होना, और इन्फॉर्मेशन के एक्सेस के लिए आज के समय में इंटरनेट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। चाइल्ड मैरिज की अगर आप बात करो, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोगों को चिंता करने की ज़रूरत है, क्योंकि इंडिया में आज भी 26.8%, अ, जो चाइल्ड मैरिज हुआ करती थी 2015-16 में घट के सिर्फ 23% हुई हैं। मतलब आज भी इंडिया में 23-24% जो है वो चाइल्ड मैरिज होती हैं। और इसमें आप ये समझ लीजिए कि कितने सारे लोगों ने तो रिपोर्ट भी नहीं करवाया होगा, है ना। लोग शादियां कर लेते हैं लेकिन रिपोर्ट नहीं करवाते हैं। तो ये वो वाले हैं जो रिपोर्ट करा चुके हैं। हालांकि बहुत सारे एस्टिमेट ऐसा कहते हैं कि इंडिया में लगभग 30% के लगभग अभी भी चाइल्ड मैरिज होती हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। अगर आप सेक्स रेशियो एट बर्थ की बात करें तो इंडिया में वो भी हल्का सा इंप्रूव हुआ है। आ, दो उन पहले 919 हुआ करता था 2015 में, जो कि बढ़ के अभी 929 हो गया है। खैर ये भी काफ़ी कम है, एक चिंता का विषय है। तो इस सब को प्रॉब्लम हम लोगों को समझ में आ गई। अब ये सारे फैक्ट जो हैं आपके एग्जाम में एज इट इज़ आप यूज़ कर सकते हो। देखिए कोई ऐसे चलता फिरता कोई सर्वे नहीं है ये, ये नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का एक बहुत ही जाना माना, एक बहुत ही वेल एस्टेब्लिश्ड और रिस्पेक्टेड और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का डेटा है। तो ये डेटा अगर आप दो चार बार पढ़ लोगे ना, आपको याद हो जाएगा और आपके मेंस के एग्जाम में इस डेटा को आप एज इट इज़ याद कर सकते हो, लिख सकते हो। क्योंकि देखिए आपको मैंने पहले भी बता चुका हूँ, जब आप मेन्स के एग्जाम में अपनी स्टेटमेंट को फैक्ट के साथ बैकअप करते हो ना, तो आपके आंसर की क्वालिटी बहुत इंप्रूव हो जाती है। ठीक है, चलिए तो कैसे सॉल्यूशन क्या क्या कर सकते हैं। आज के समय में इंडिया में अभी भी आ, सिर्फ 25.6% वीमेन जो हैं वो वीमेन पार्टिसिपेशन करती हैं इकोनॉमी के अंदर, जो कि दुनिया में सबसे कम कंट्रीज़ में है। इंडिया दुनिया का ऐसा टॉप कंट्री है जहां पे सबसे कम औरतें पेड वर्क के अंदर इन्वॉल्व हैं। आज भी इंडिया की 75% से ज़्यादा वीमेन अनपेड वर्क करती हैं, मतलब वो हाउस वाइफ्स हैं, घर में काम करती हैं, बच्चों को संभालती हैं भैया, लेकिन वो इकोनॉमी में पेड वर्क नहीं करती हैं। इवन बहुत सारी एजुकेटेड वीमेन भी, मतलब एक ये बड़े ही आयरनी है इंडिया में कि वीमेन की एजुकेशन परसेंटेज इंक्रीज हो रहा है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वीमेन पार्टिसिपेशन जो है वो जॉब सेक्टर में कम हो रहा है। ये एक आयरनी है। आप जो है कमेंट सेक्शन में इसका आंसर मुझे बता सकते हो, ठीक है, कि ऐसा क्यों है। एजुकेशन इंडिया की औरतों की लगातार इंक्रीज हो रही है, हायर एजुकेशन में वीमेन पार्टिसिपेशन इंक्रीज हो रहा है, लेकिन जब आप जॉब मार्केट की बात करते हो तो वहां पे वीमेन पार्टिसिपेशन डिक्रीज हो रहा है। एक आयरनी है, कॉन्ट्राडिक्शन है, ठीक है। ये क्यों है? आप अपने दिमाग का थोड़ा सा बताइए मुझे, कॉमन सेंस है, थोड़ा गूगल आपको करना है तो वो भी कर सकते हो, क्योंकि आ, कल मैं आपको इसके रीज़न बताऊंगा, ठीक है। कल या परसों जब भी इस तरह का कोई टॉपिक आएगा तब हम इसको करेंगे, वो आप बताइए आप, आपकी समझ से। आ, उसके अलावा अभी भी इंडिया में बहुत सारा अनपेड वर्क और डोमेस्टिक वर्क को मैंने आपको बता ही दिया। तो इंडिया को क्या करने की ज़रूरत है? इंडिया को कुछ चीज़ें करने की ज़रूरत है। पहली बात के भैया जो जेंडर जो डिस्क्रिमिनेशन है आप उसको दूर कीजिए, ठीक है। आप ये सोचना बंद कीजिए कि वीमेन जो है वो सिर्फ हाउस होल्ड वर्क के लिए ही बनी है, ये सोचना दूर कीजिए। इवन जो स्कूल के अंदर जो एजुकेशन होती है वो जेंडर न्यूट्रल होनी चाहिए, ठीक है, जेंडर न्यूट्रल ही होनी चाहिए। इंडिया में बहुत सारे आ, मतलब ऐसे एजुकेशन के सेक्टर या जॉब के सेक्टर ऐसे हैं जहाँ पे आज भी बहुत ज़्यादा मेल डोमिनेशन है, जैसे स्टेम हो गया है ना, साइंस टेक्नोलॉजी मैथमेटिक्स, यहाँ पे वीमेन के पार्टिसिपेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो और सेफ्टी हो गया है ना, वो सारी चीज़ें, तो ये सब चीज़ें हम लोग करेंगे तो डेफिनेटली जेंडर न्यूट्रल वैल्यूज़ को इंक्रीज़ करने की ज़रूरत है, वो सारी की सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो एक अच्छा आर्टिकल वो लगा मुझे ओवरऑल, हालांकि रिपीटेड है, पहले हम इसको कर चुके हैं, बट स्टिल ठीक है, आप इसको देख सकते हो। यूएई में जो मोदी जी को विजिट करनी थी, अनफॉर्चुनेटली उसको भी कैंसिल कैंसिल तो नहीं किया, पोस्टपोन किया बेसिकली, फ्यूचर में होगी वो। क्यों किया? क्योंकि ओमिक्रॉन के केसेस बढ़ रहे हैं, तो इनको जो है यूएई की विजिट करना था। और यूएई के साथ हम लोगों का अभी एक फ्री ट्रेड अग्रीमेंट होने वाला है, थोड़े समय में 2022 में हो जाएगा। लेकिन फ्री ट्रेड अग्रीमेंट से पहले हम लोगों ने उनके साथ एक और छोटा सा अग्रीमेंट किया था जिसे कहा जाता है अर्ली हार्वेस्ट एग्रीमेंट। जैसे फिल्म से पहले फिल्म का ट्रेलर आता है ना, और ट्रेलर से पहले पहले टीजर आता है, तो ये कुछ इसी तरह का है। पूरी फिल्म है वो है फ्री ट्रेड अग्रीमेंट, उससे पहले हम लोगों ने एक छोटा सा टीजर किया था जिसका नाम है अर्ली हार्वेस्ट अग्रीमेंट, ठीक है। अर्ली, अब देखिए फ्री ट्रेड अग्रीमेंट क्या होता है, उसके लिए मैंने कहीं डाला तो था कुछ, हाँ फ्री ट्रेड अग्रीमेंट का होता है दोस्तों, मतलब ये होता है कि जैसे आ, आ, क्या होता है ना, जैसे जैसे मान लो आप कोई इंसान हो और आपके पास खूब सारा पैसा है, अब आप किसी को पैसा देते हो तो आप उससे इंटरेस्ट लेते हो, लेकिन जब आपका खास दोस्त आपसे पैसा मांगता है तो आप उससे कोई भी इंटरेस्ट नहीं लेते। ये कुछ कुछ उसी तरह का है। तो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट जिस भी कंट्री के साथ किया जाता है किया जाता है तो उसके साथ जो हमारे बैरियर्स होते हैं, जो टैरिफ बैरियर्स होते हैं, इंपोर्ट ड्यूटी होती है, एक्सपोर्ट ड्यूटी होती है, उसको बेसिकली हम लोग जीरो कर देते हैं, ऑलमोस्ट जीरो कर देते हैं। तो यूएई से इंडिया के अंदर जो भी सामान आएगा वो ऑलमोस्ट फ्री ऑफ, मतलब उसके ऊपर टैक्स वगैरह हम लोग नहीं लगाएंगे। इंडिया से जो सामान यूएई के अंदर जाएगा वो लोग उसके ऊपर टैक्स नहीं लगाएंगे। तो बेसिकली जब फ्री ट्रेड अग्रीमेंट हो जाता है तो उन कंट्रीज़ के अंदर जो भी सामान, गुड्स, सर्विसेज वगैरह बेची जाती हैं, खरीदी जाती हैं, उनके ऊपर टैक्स नहीं लगाया जाता, ऑलमोस्ट ये फ्री ट्रेड हो जाता है, ठीक है। इसे कहा जाता है फ्री ट्रेड अग्रीमेंट। तो यूएई के साथ हम लोग फ्री ट्रेड अग्रीमेंट करने वाले हैं, 2022 में डेफिनेटली हो जाएगा, ठीक है। तो उसको लेके उन्होंने यात्रा करनी थी और दुबई के अंदर इंडिया का जो एक्सपो लगता है वहाँ पे भी उनको विजिट करना था, बट अनफॉर्चुनेटली वो नहीं जा पाए।
एक वो थोड़ी सी चीज़ें हैं। इंडिया यूएई के अंदर क्या क्या एक्सपोर्ट कर सकता करता है आप उसको देख सकते हो। पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स करता है, प्रेशियस मेटल करता है। देखिए पेट्रोलियम प्रोडक्ट और पेट्रोलियम में फ़र्क है दोस्तों। इंडिया क्रूड ऑयल यानी कि पेट्रोलियम को हम लोग बहुत सारा इंपोर्ट करते हैं, लेकिन इंडिया में रिफाइनरीज हैं, हम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स को एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है, उसको कार्रवाई करते हैं, उसको प्योर करते हैं, उसको मॉडिफाई करते हैं और एक्सपोर्ट करते हैं, ठीक है। उसके अलावा मीट, सी फूड, टेक्सटाइल वगैरह दुनिया भर की चीज़ें हम लोग वहाँ पे एक्सपोर्ट करते हैं। इंडिया बहुत सारी चीज़ें वहाँ से इंपोर्ट भी करता है, जैसे पेट्रोलियम है ना, देखिए ये लिखा है ना पेट्रोलियम एंड पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स, कुछ इंपोर्ट करते हैं कुछ एक्सपोर्ट करते हैं। प्रेशियस मेटल को हम लोग वहाँ से इंपोर्ट करते हैं और सूरत वगैरह में, गुजरात में you know precious metal और डायमंड इंडस्ट्री बहुत डेवलप है, उसको थोड़ा कार्रवाई करके एक्सपोर्ट कर देते होंगे। स्टोन्स, जैम, ज्वेलरी वो इंपोर्ट करते हैं, mineral, chemical, wood and all that. बहुत पुराने रिश्ते हैं यूएई के साथ हमारे यार, हड़प्पा सिविलाइजेशन से रिश्ते चले आ रहे हैं, कोई पुराना ही नहीं है। UAE is home to an Indian expatriate, भैया 2.6 मिलियन लोग, मतलब 25-26 लाख लोग इंडिया के वहाँ पे काम करते हैं दुबई के अंदर, और बहुत सारा रेमिटेंस भी हम लोगों को वहाँ से आता है। और हमने वहाँ पे इंडिया का जो आईसीसीआर है, कल्चरल सेंटर है, वहाँ पे उन्होंने हम लोगों ने दुबई में 2009 में कल्चरल सेंटर भी ओपन किया था। तो यूएई के साथ थोड़े बहुत रिश्ते, हालांकि हम जब पाकिस्तान की बात आती है तो यूएई पाकिस्तान के थोड़ा सा ज़्यादा क्लोज है डेफिनेटली कश्मीर के मुद्दों को लेके। अभी तो पिछले 15-20 साल से तो नहीं रहा, लेकिन नाइनटीन नाइन्टीज़ तक यूएई पाकिस्तान को सपोर्ट करता था कश्मीर वाले मुद्दे पे। अभी तो खैर इंडिया वर्ल्ड पावर बन गया तो भैया अब तो सब पैसे का खेल है ना। अब इंडिया एक इतना बड़ा इकोनॉमिक पार्टनर है, यूएई वैसे हमारा जो है थर्ड लार्जेस्ट ट्रेड पार्टनर है, पहले नंबर पे यूएसए है, दूसरे नंबर पे चाइना है, तीसरे नंबर पे यूएई है। तो भैया इंडिया को नाराज़ करके आप नहीं जा सकते, ठीक है। इंडिया भी आपको नाराज़ नहीं कर सकता, क्योंकि मिडिल ईस्ट के अंदर हमारे जो इंटरेस्ट हैं डेफिनेटली वो यूएई, ईरान, इसराइल है ना, सऊदी, उन अच्छे रिलेशन बना के ही चलेगा। खैर आगे बात करते हैं, banks must pay customer their money on demand. देखिए कोई वैसे तो कोई खास न्यूज़ है नहीं, लेकिन आपको एक चीज़ पता होगा कि आप देखिए हम लोग ना कई तरह के अकाउंट ओपन करते हैं बैंक में। एक हमारे पास होता है करंट अकाउंट, है ना, एक आपके पास कौन सा होता है सेविंग अकाउंट, जो आप सभी लोगों का होगा सेविंग अकाउंट, और एक आपके पास होता है फिक्स्ड डिपॉजिट, है ना। ये तीन तरह के अकाउंट बेसिकली आप ओपन करते हो। करंट अकाउंट बेसिकली वो लोग ओपन करते हैं जो बिजनेस पर्सन होते हैं, जिनको कोई इंस्टीट्यूशन होती है, ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, बेसिकली बिजनेस के पर्पज़ के लिए यूज़ किया जाता है करंट अकाउंट, क्योंकि इनको डेली डेली बेसिस पे लाखों करोड़ों के ट्रांजैक्शंस करनी होती है ना, इसलिए बिजनेस अकाउंट वाले यूज़ करते हैं। लेकिन बैंक आपको करंट अकाउंट के लिए कोई भी इंटरेस्ट रेट नहीं देता, जीरो इंटरेस्ट रेट पे करता है, इवन आपसे थोड़ी बहुत ट्रांजैक्शन फीस लेता है, क्योंकि वो आपको सर्विस दे रहा है और सर्विस के लिए आपको चार्ज किया जाता है। उसके अलावा आता है सेविंग अकाउंट। सेविंग अकाउंट का जो है डिमांड डिमांड भी बोल सकते हो, डिमांड अकाउंट भी बोल सकते हो, ठीक है। वैसे ये दोनों डिमांड वाले ही होते हैं, क्योंकि देखिए डिमांड का मतलब ये होता है कि भैया जब भी आप बैंक में जाओगे उनसे डिमांड करोगे तो पैसा बैंक आपको मना नहीं कर सकता, ठीक है। तो ये आपके दोनों के डिमांड अकाउंट आ जाते हैं। फिक्स्ड डिपॉजिट को आप जो है डिमांड अकाउंट नहीं बोल सकते, क्योंकि जब भी आप डिमांड करोगे तो आपका फिक्स्ड डिपॉजिट आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि फिक्स्ड डिपॉजिट एक पर्टिकुलर समय के लिए फिक्स हो जाता है, वो बैंक के अंदर ही रहेगा। फिर भी बाई चांस अगर आप एफडी को तुड़वाना चाहते हो तो बैंक आपके ऊपर फाइन लगाता है। मान लो आपने बैंक के अंदर प्रोमिस किया हुआ है कि भैया एक साल तक मैं अपने पैसे को टच नहीं करूंगा, अब बैंक जो है चिंता मुक्त हो जाता है, एक साल तक अपने पैसे का भरपूर यूज़ करता है। लेकिन मान लो आप छः महीने के अंदर ही बैंक में पहुंच गए, अरे मुझे तो पैसे की ज़रूरत है, मुझे तो अपनी लड़की की शादी करनी है, मुझे तो अपने लड़-, लड़के के लिए ये करना है वो करना है। अब आप छः महीने में ही बैंक में पहुंच गए, अब बैंक तो आपसे बोलेगा ना कि भैया आपने फिक्स्ड डिपॉजिट एक साल के लिए करवाया था, आप छः महीने में लेके जा रहे हो, मैं आपके ऊपर फाइन लगाऊंगा। तो बैंक आपसे आपके ऊपर पेनल्टी लगाता है। लेकिन फिक्स्ड डिपॉजिट का बैंक को बहुत बेनिफिट होता है, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो है अपने फिक्स्ड डिपॉजिट जब कर देते हैं तो बैंक के पास फ्रीडम हो जाती है उस पैसे को यूज़ करने की, और इसीलिए बैंक आपको जो है ज़्यादा इंटरेस्ट रेट भी देता है। तो जो सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट होता है वो होता है फिक्स्ड डिपॉजिट के ऊपर। उसके बाद जो फिक्स्ड, अ, इंटरेस्ट रेट होता है वो होता है आपका, पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ, फिक्स्ड डिपॉजिट पे सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट होता है, फिर आपका आ जाता है सेविंग अकाउंट, और फिर आपका आ जाता है current account. Basically current account में तो कोई होता ही नहीं, जीरो परसेंट ही होता है। लेकिन अब यहाँ पे क्या है, देखिए मान लो आपने बैंक में जो है डिमांड अकाउंट ओपन करवाया, चाहे आपका करंट अकाउंट हो चाहे सेविंग अकाउंट हो। अब बैंक, अब ये लीगली तौर पे बैंक बाइंड हो चुका है। लीगली तौर पे जब भी आप बैंक में जाओगे, आप अपने पैसे की डिमांड करोगे तो बैंक आपको पैसा देना ही पड़ेगा, बैंक आपको मना नहीं कर सकता। क्योंकि जब आप बैंक में पैसा दे रहे हो इसका मतलब ये है कि बैंक जो है वो बोरोवर है, उसने आपसे पैसा बोरो किया है और आप लेंडर हो, आपने बैंक को पैसा दिया है, ठीक है, आप क्रेडिटर हो। तो ऐसा ही इसी केस में जो है सुप्रीम कोर्ट ने केस में सुनवाई चल रही थी, आ, कुछ केस था ये आ, कहीं का, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कह दिया कि बैंक से अगर कोई आदमी अपना पैसा मांगता है तो बैंक उससे मना नहीं कर सकता। बैंक के बीच में और लोगों के बीच में एक ट्रस्ट का रिलेशन नहीं है, ये एक लीगल रिलेशन है भैया, ठीक है। आप बैंक के अंदर जो पैसा रख रहे हो भरोसा करके नहीं रख रहे हो कि मेरा पैसा सेफ है, वो एक लीगल, लीगल तौर पे बैंक बाइंड है, उसको आपको पैसा देना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ये जो है आ, सुप्रीम कोर्ट का एक छोटा सा एक जजमेंट आया था, उस जजमेंट के लिए मुझे लगा थोड़ा सा आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो भैया आप जो, आप जब भी आप बैंक के अंदर जाते हो, एटीएम लेके जाओगे, चेक बुक लेके जाओगे, डिमांड ड्राफ्ट जो भी लेके जाओगे, तो बैंक को आपको पैसा देना ही पड़ेगा, बैंक मना नहीं कर सकता है, ठीक है। यही था आज का ये वाला छोटा सा टॉपिक। उसके अलावा मिशनरी ऑफ चैरिटी वाला इशू ऑलरेडी हम लोग अच्छे से पढ़ चुके हैं। एफ सी आर ए है ना, फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 1976 में हुआ था इंदिरा गांधी के समय में। और क्योंकि मिशनरी ऑफ चैरिटी जो कि आ, आ, जो कि मदर टेरेसा ने एक्चुअली एस्टेब्लिश किया था, आ, इसको लेके थोड़ा कंट्रोवर्सी में है। तो जिन बच्चों ने पहले एनालिसिस नहीं देखी है, ऑलरेडी मैं आपको करवा चुका हूँ, तो आप एनालिसिस देख सकते हो। लेकिन अगर किसी को टॉपिक रिपीट में पढ़ना है तो आपके लिए जो है रिपीटेड टॉपिक है, क्योंकि The Hindu वाले ना आजकल क्या करते हैं ना, किसी भी टॉपिक ना बाल की खाल उतार लेते हैं। अब ये टॉपिक को पिछले एक, पिछले जो है चार पाँच दिन से लगातार न्यूज़ में है, ठीक है। तो जो बच्चों को रिवीजन करना है तो इसको भी दोबारा से रिवीजन कर सकते हो, ठीक है, वो आप यहाँ पे देख लीजिएगा। एक हल्का सा टॉपिक आपको इसी में मैं बता देता हूँ कि एफ सी आर ए के तहत जो कुछ चीज़ें हैं वो देखिए एफ सी आर ए उनके लिए उनके ऊपर लागू होता है जो फॉरेन फंडिंग लेते हैं, ठीक है। लेकिन इसके अंदर कुछ एग्जाम्पशंस भी हैं, जैसे मेंबर ऑफ लेजिस्लेचर हैं जो एम एल ए एम पीज होते हैं, पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं, गवर्नमेंट ऑफिशियल्स होते हैं, जज, मीडिया पर्सन वगैरह, वो लोग फॉरेन फंडिंग नहीं ले सकते। लेकिन इसके अंदर एक झोल है। इसके अंदर झोल ये है कि 2017 के अंदर पार्लियामेंट के अंदर एक अमेंडमेंट किया गया था। उस अमेंडमेंट में ये चीज़ बोली गई थी, मान लो कोई अमेरिकन कंपनी है, अगर उस अमेरिकन कंपनी की कोई सब्सिडरी अगर इंडिया के अंदर है तो वो पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंडिंग दे सकती है। उसके अलावा अगर कोई इंडियन कंपनी है और किसी अमेरिकन कंपनी के अंदर या किसी विदेशी कंपनी के अंदर उसके 50% से ज़्यादा शेयर हैं, तो वो कंपनी भी इंडिया की पॉलिटिकल पार्टीज़ को डोनेट कर सकती है पैसा थ्रू इलेक्टोरल बॉन्ड। ये कुछ चेंजेस इन्होंने यहाँ पे किए थे। अदरवाइज, अदरवाइज फॉरेन कंट्री जैसे मान लो फेसबुक की बात करो या किसी की बात करो, वो इंडियन पॉलिटिकल पार्टीज को फंडिंग नहीं दे सकती हैं, ठीक है, वो इसके अंदर रूल लिखा गया है। एक और टॉपिक अगर आपको पढ़ना है तो आप ये गंगा सागर मेला के बारे में भी पढ़ सकते हो। ये वेस्ट बंगाल में लगता है, ठीक है, जहाँ पे गंगा समंदर के अंदर मिलती है, बेस-, बेसिकली डेल्टा रीजन में लगता है। तो एक बड़ा ही शानदार, अ, गंगा सागर मेला लगता है, इसके बारे में पढ़ना है तो आप यहाँ पे भी पढ़ सकते हो। चलिए जी, तो आज के न्यूज़पेपर के एनालिसिस में इतना ही। साल का आखिरी दिन है, आज आप कोई अच्छा सा रेजोल्यूशन लीजिए कि आपको 2022 में क्या-क्या करना है। देखिए ऐसा मत बोलना कि मैं कल से जो है 15 घंटे बैठ के पढ़ूंगा या पढ़ूंगी, है ना, वो अनरियलिस्टिक होता है और वो कभी भी फुलफिल नहीं होता। वो हफ्ते भर के अंदर ही वो तो आपका सप, <laughs> वो जो, जो है प्रोमिस टूट जाएगा। तो कम से कम एक ऐसा प्रोमिस कीजिए जो प्रैक्टिकल, प्रैक्टिकल हो, जिसको आप कर सको। टारगेट बहुत ऊपर मत रखिए, लेकिन छोटा टारगेट रखो, वो अचीव हो जाता है, है ना। तो एक अच्छा सा रेजोल्यूशन लीजिए। आ, कल आप जो है बता सकते हो कि आपने क्या रेजोल्यूशन लिया है 2022 के लिए। नया साल है, आपको सभी को नए साल की बधाई हो। आई होप नया साल आपके लिए एक अच्छी हेल्थ लेके आए, वेल्थ लेके आए, आप अच्छे से पढ़िए, आपकी जॉब लगे और आपके फैमिली वाले हेल्दी रहें, सब कुछ बढ़िया रहे। तो नए साल की आप सभी को शुभकामनाएं। और इसी के साथ आज के न्यूज़पेपर की करता हूँ एनालिसिस खत्म। Thank you very much, all the best and happy new year.